नमस्कार दोस्तों, pranavsmom में आप सभी का स्वागत है। आज के समय में बालों की समस्या किसे नहीं है। असमय बालों का सफ़ेद होना, झड़ना, सर में रूसी रहना, ये सभी की आम समस्या बन चुकी है। तो आज हम आपके लिए एक HOMEMade hair oil लेकर आए हैं, जिससे आपकी इन सभी समस्याओं से आप छुटकारा पा सकते हैं। और अगर आप थक चुके हैं हर तरीके के हेयर ट्रीटमेंट करवाकर और हर तरीके के ऑयल को यूज़ करके, तो आज हम जो आपको ऑयल बताने वाले हैं उसे यूज़ कीजिए। ये ऑयल जो है बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है और बहुत ही ज़्यादा बढ़िया इसके गुण हैं। तो एक बार आप इस ऑयल को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपके बालों की सारी समस्याएं जो है वो हल हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ऑयल बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पर ले लिए मैंने प्याज। तो प्याज जो होते हैं वो बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं और इनमें होता है सल्फ़र, जो हमारे बालों को पोषण देता है, बालों का टूटना, पतला होना और रूसी से हमें निजात दिलाता है। तो यहाँ पे जो आ, मैंने प्याज लिए हैं वो रेड वाले प्याज जो होते हैं वो लिए हैं। आप भी इसी तरीके से लाल प्याज लीजिए, जो सफ़ेद प्याज होते हैं उसका उपयोग आपको यहाँ पर नहीं करना है। तो आप प्याज को इस तरीके से रफली कट कर लीजिएगा। उसके बाद हम इनको ग्राइंड करेंगे। तो प्याज का जो रस अगर हम डायरेक्ट बालों में इस तरीके से लगाते हैं तो उसकी जो स्मेल आती है वो हमें बिल्कुल भी पसंद नहीं होती है। पर यदि हम ऑयल बना लेंगे तो प्याज की जो स्मेल है वो हमें उस ऑयल में ज़्यादा नहीं आती है। तो इस तरीके से आप जो है रफली कट करके हमने इन्हें एक जार में डाल लिया है। अब हम यहाँ पे कुछ कड़ी पत्ते मैंने लिए हैं, तो आधा कटोरी के लगभग करी पत्ते मैंने ले लिए हैं, जो कि बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। इनमें प्रोटीन और बीटा कैरोटीन होता है, जो कि बहुत से कंपनियों के शैम्पू में पाया जाता है। तो देखिए यहाँ पर अब हमने गुड़हल ले लिया है, जिस ये जो है हमारे बालों में डेंड्रफ और रूसी को कम करता है। तो गुड़हल के जो पत्ते होते हैं वहाँ पे, यहाँ पे मैंने कुछ ले लिए हैं, पाँच से दस। तो अब हम इन्हें ग्राइंड कर लेते हैं और इन्हें आपको धीरे-धीरे करके ग्राइंड करना है और बीच-बीच में इन्हें चलाते जाना है। तो ये सारे जो इंग्रेडिएंट है बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं बालों के लिए। तो ये देखिए इस तरीके से ग्राइंड हो गए और इसमें आपको ध्यान रखना है कि पानी का उपयोग बिल्कुल नहीं करना है। अब कुछ लहसुन की कलियां जो है वो मैंने ले ली है, इनमें सेलेनियम पाया जाता है। और देखिए यहाँ पर आ, मैंने सभी को ग्राइंड कर लिया है अच्छे तरीके से। यदि आपके ग्राइंड होने में प्रॉब्लम आए तो आप क्या कीजिए, उसमें थोड़ा सा ऑयल डालिए, पानी का यूज़ आपको नहीं करना है। उसके बाद एक मोटे तले का बर्तन आपको लेना है जिसमें हम तेल को तैयार करेंगे। तो ये ध्यान रखना है कि बर्तन जो है मोटे तले वाला ही होना चाहिए। उसको हम मीडियम फ्लेम पर गैस पे रख देते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने ले लिया है खोपरे का तेल, यानी नारियल का तेल जो होता है वो यहाँ मैंने एक कटोरी लिया है। आपको जितना ऑयल बनाना है उतनी क्वांटिटी में आप ले लीजिए। और एक कटोरी ले लिया है यहाँ पे मैंने सरसों का तेल। तो अभी ठंड का मौसम है इसीलिए मैंने सरसों का तेल लिया है, नहीं तो आप सिर्फ नारियल का तेल में भी बना सकते हैं और घी भी आधा ऐड उसमें कर सकते हैं सरसों के तेल की प्लेस पर। उसके बाद यहाँ पे लिया है मैंने जैतून का तेल।
तो जैतून का तेल भी बहुत बेनिफिशियल होता है, तो इसको मैं डाल रही हूँ 25 एम एल। तो यहाँ पर आप जैतून का तेल ज़रूर यूज़ कीजिएगा। और यहाँ पर हम ले रहे हैं मेथी दाना, तो एक चम्मच मेथी दाना मैंने लिया है। कुछ लोग इसे पानी में भिगोकर यूज़ करते हैं, पर यहाँ पर मैं सजेस्ट करूँगी कि ऑयल में आप उसे भीगा हुआ यूज़ ना करें। अगर यूज़ करना है तो इसी तरीके से आप डाल लीजिए। ठीक है, अब हम इसे हल मीडियम फ्लेम पर रख देते हैं और जो हमने पेस्ट तैयार किया हुआ है मीठा नीम, गुड़हल, लहसुन और प्याज का, उस पेस्ट को हम इस तेल के अंदर मिक्स कर देंगे। अच्छे तरीके से इसे हम मिला लेंगे और इन्हें हम 30 से 45 मिनट तक पकाएंगे। पहले आपको 30 मिनट पकाना है, उसके बाद फिर 15 मिनट और पकाना है। तो आपको बिल्कुल ज़ीरो फ्लेम पर ही इसे पकाना है और बीच-बीच में इसे चलाते भी रहना रखना है। ठीक है, बार-बार इसे चलाते रहेंगे तो ये जो है नीचे तो खैर लगता नहीं है, पर फिर भी आपको इसे बार-बार चलाते रहना चाहिए ताकि इवनली अच्छे तरीके से पक जाए। ऐसा करने से क्या होता है कि हमें इसे धूप में भी नहीं रखना होता और एक ही बार में हमारा जो तेल है वो बनकर तैयार हो जाता है। तो इसमें सारे जो इंग्रेडिएंट हैं वो हमने घर में जो उपलब्ध होते हैं वो ही यूज़ किए हैं और इसके जो रिज़ल्ट हैं वो जब आप देखेंगे तो बिल्कुल हैरान रह जाएंगे। इसीलिए एक बार इस तेल को आप ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया तेल है और हर बार जब आप एक बार बनाएंगे तो हर बार इस तेल का यूज़ ही करेंगे। तो इसे आपको यूज़ कैसे करना है, जब भी आपको हेयर वॉश करना हो तो एक दिन पहले आपको क्या करना है, इनको अच्छी तरीके से बालों में लगा लेना है और उसके बाद ओवरनाइट इसे छोड़ देना है और उसके बाद आपको अगले दिन हेयर वॉश कर लेना है। तो इससे क्या होगा, जो हमारे बाल हैं उनमें पोषण पूरी ओवरनाइट मिल जाएगा और जो तेल है वो पूरी तरीके से हमारे बाल जो है सोख लेते हैं। तो बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलते हैं। और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस हम लेकर आते रहते हैं। और सबसे पहले नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो तेल जो है वो बन चुका है, तो गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे। जब ये ठंडा होगा तब हम इसे स्ट्रेन करेंगे, गरम आपको स्ट्रेन बिल्कुल भी नहीं करना है। तो हमारा जो ऑयल है वो ठंडा हो चुका है। तो देखिए बिल्कुल ये पालक पनीर की तरह दिखाई दे रहा है, पर ये बिल्कुल भी आप ये मत समझना कि सब्जी है। तो एक मैंने ले लिया है यहाँ पर कांच का बर्तन, तो मेरा जो जैम की बॉटल है वो खाली हो गई थी तो उसी का यूज़ मैं यहाँ पे कर रही हूँ। तो देखिए पूरा किचन के सामान यूज़ करके ही मैंने तेल को बना लिया है। तो देखिए इसको भी हम एक छन्नी ले लेंगे, उसकी सहायता से हम इसको छान कर जो है अलग करेंगे। तो आप इसको कपड़े की सहायता से भी छान सकते हैं। तो हम इसे अच्छे से छान लेते हैं। और जब भी आप तेल को स्टोर करें तो ध्यान रखें कि इसे कांच के बर्तन में ही स्टोर करें। कांच के बर्तन में स्टोर करने से जो है तेल की लाइफ बढ़ जाती है और जब चाहे जब इसे हम गर्म भी कर सकते हैं। तो देखिए हमने इस तेल को छान लिया है और बहुत ही बढ़िया जो हमारा तेल है ये इसके बेनिफिट्स बहुत ही ज़्यादा अच्छे आते हैं, इसके रिज़ल्ट बहुत ही अच्छे हैं। आप एक बार इस तेल को ज़रूर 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 ट्राई कीजिएगा। मैं रिकमेंड करती हूँ हर किसी को ये तेल लगाने के लिए और मैं खुद भी अपने बालों में ये तेल ही उपयोग हमेशा करती हूँ। तो अब हमारा जो ये बचा हुआ पार्ट है उसको भी आपको फेंकना नहीं है। इसमें आप थोड़ा सा पानी ऐड कर दीजिएगा और इसमें इसको आप ग्राइंड करके एज अ पैक बालों में लगाकर यूज़ कर सकते हैं। तो उससे भी आपका जो एक बाल का ट्रीटमेंट है वो बहुत बढ़िया से हो जाता है। तो आप इसे बिल्कुल भी ना फेंकें। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली video में, तब तक के लिए नमस्कार। Stay safe, stay healthy and keep watching. Bye bye.